रांची के वार्ड नंबर 11 के हरिजन बस्ती और गढ़ा टोली के लोगों ने चंदा करके अपने श्रमदान से पुल बनाया। आपको बता दें कि इस पुल निर्माण के लिए शिलान्यास कार्यक्रम हो चुका था। ये बाँस का पुल दो बस्ती को जोड़ता है। पिछली बारिश में ये पुल बह गया था। यहाँ के लोगों से बात की हमारे सहयोगी अंजनी कुमार ने।
वक्त ऐसे जगह खड़ा है जहाँ पुल को लेकर कई बार आवाज़ उठी है और पिछले बारिश में जो है यहाँ का ये पुल बह गया था। गढ़ा टोली और रविदास कॉलोनी को ये पुल जोड़ती है और जिस पुल में हम चल रहे हैं ये बांस का बनाया गया है और यहाँ जो रहने वाले जो लोग हैं अपने पैसे से खर्च करके इस पुल का निर्माण किया गया है और इसमें गड्ढा भी काफ़ी है और कोई भी गिरेगा, कई लोग यहाँ गिरे हैं, पैर हाथ भी टूटा है, तो कोई भी आने कोई भी आने जाने में इस रास्ते में ज़रूर डरता है। लेकिन यहाँ रहने वाले जो लोग हैं, अब वोटर भी हैं और अब जो है इनकी ये यही मांग कर रहे हैं कि कब ये पुल बनेगा। तो यहाँ रहने वाली जो आबादी है, इन लोग लगातार तमाम समस्याओं से जूझते हुए यहाँ निकले हैं। तो लोगों से ही बातचीत करते हैं। दीदी ये बताइए, ये पुल कौन बनाया है?
ये ये पुल हम लोग श्रमदान करके यहाँ के लड़के बनाए हैं। हमारे घर के जो नौजवान बच्चे हैं वो बनाए हैं और वो भी घर घर से चंदा करने के बाद ये पुल बनाए हैं। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा था, काफ़ी बच्चों स्कूल जाने वाले बच्चे आ रहे थे, जा रहे थे, गिर रहे थे। बच्चे को लेकर के उसकी माँ एक दिन गिर गई थी। तो ये सब देख करके यहाँ के नौजवान लड़के जो हैं बोले कि अपना श्रमदान से हम लोग इसको बनाएंगे, ये बोले और बनाए हैं।
अच्छा, यहाँ ये शिलान्यास भी हो गया है, कब हुआ है?
अगस्त में हुआ है अगस्त में।
अगस्त में हुआ है।
इन्हीं से पूछिए।
अच्छा, अगस्त में हुआ है।
हाँ, डिप्टी मेयर खुद से आकर के किए हैं।
हम लोग बना देंगे।
हाँ।
बोले कि सितंबर अक्टूबर में बन जाएगी पुल, लेकिन सितंबर खत्म, अक्टूबर खत्म, अब कल नवंबर आ जाएगा। अभी तक कोई पानी, जो भी जरा मरा था वो भी पानी आया बहा के ले गया। और कमर भर पानी में डूब के बच्चे लोग, मर्दाना लोग को, जो स्कूल के बच्चे लोग होते हैं, एक आदमी खड़ा रहता है तो बच्चे लोग आते हैं तो कोई गोदी करके उसको पार कर देते हैं।
आ, क्या परेशानी होती थी?
बहुत ज़्यादा परेशानी हो रहा है। यहाँ चलने के इधर आना पार होने के लिए बहुत दिक्कत हो रहा है। पानी भरने वाला को दिक्कत हो रहा है, रास्ता चलने वालों को दिक्कत हो रहा है, स्कूल जाने के लिए बच्चा लोग को दिक्कत हो रहा है, बड़े लोग को भी दिक्कत हो रहा है।
खत्म होगी, कब यहाँ से निर्माण कार्य शुरू होगा, ये अब हमें भी देखना होगा। लेकिन यहाँ के लोग बेहद परेशान हैं। News11 के लिए कैमरामैन कौशल के साथ अंजनी कुमार, रांची।